नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू Study24। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की ओर से निकाली गई Jharkhand Police Constable भर्ती की परीक्षा के बारे में। ठीक है, तो नोटिफिकेशन आ चुका है, देख सकते हैं झारखंड आरक्षी प्रतियोगिता परीक्षा 2023। तो ये नियमित और बैकलॉग दोनों मिलाकर निकाला गया है और ये देख सकते हैं पूरा नोटिफिकेशन आ चुकी है। तो इसमें सीटों की संख्या कितनी है, सैलरी कितनी है, ये सब सारी जानकारी हम लोग देखेंगे। कब से कब तक आप ऑनलाइन आवेदन वगैरह कर सकते हैं, ये सब भी जान सकते हैं। तो फिलहाल मैं आपको बिल्कुल शॉर्ट तरीके में दिखाने वाला हूँ, ज़्यादा समय आप लोगों का नहीं लूँगा। देखिए पूरी जानकारी आपको रोजगार बिहार डॉट कॉम पर उपलब्ध करवा दी गई है। आप देख पा रहे होंगे झारखंड सिपाही ऑनलाइन फॉर्म, टोटल पदों की संख्या जो है चार हज़ार नौ सौ उन्नीस है। ठीक है, और यहाँ पे सैलरी की बात करें तो इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये की बेसिक सैलरी यहाँ पे दी गई है। अब यहाँ पे ऑनलाइन की बात करें तो देखिए नोटिफिकेशन प्रकाशित करने की डेट जो है विज्ञापन बीस बारह दो हज़ार तेईस को आ चुका है। विज्ञापन आपको पता ही है, विज्ञापन जो अभी मैंने आपको दिखाया नोटिफिकेशन, तो बीस बारह दो हज़ार तेईस को ही आ चुकी है। और ऑनलाइन आवेदन जो शुरू होगा वो पंद्रह जनवरी दो हज़ार चौबीस से शुरू होगी। ऑनलाइन लास्ट डेट जो है आप देख पा रहे होंगे चौदह दो दो हज़ार चौबीस तक है और एग्जामिनेशन शुल्क जमा करने की अंतिम तारीख सोलह दो दो हज़ार चौबीस है। फिर यहाँ पे आप देखिए फोटो सिग्नेचर जो है आपको अपलोड करने का अंतिम तिथि जो है अठारह फरवरी 2024 दिया गया है। हालांकि आप पहले भी अपलोड कर सकते हैं, लेकिन अगर किसी कारणवश अपलोड नहीं कर पाए हैं तो आपको देखिए 18 फरवरी तक आपको अपलोड करना पड़ेगा। अगर आपके फॉर्म में कुछ गलती है तो 20 से लेकर 22 फरवरी 2024 के बीच जो है आप अपने फॉर्म में सुधार कर पाएंगे। एग्जामिनेशन डेट की अभी घोषणा नहीं की गई है, घोषणा करने के बाद यहाँ पे उपलब्ध करवा दिया जाएगा। फीस की बात करें तो देखिए जहाँ झारखंड एसएससी की जो कांस्टेबल एग्जामिनेशन फीस है ये आप देख पा रहे होंगे, जनरल ईडब्ल्यूएस बीसी ईबीसी को सौ रुपये लगेंगे, वहीं झारखंड के एससी एसटी को पचास रुपये लगेगा और जो अदर स्टेट के हैं जैसे बिहार, यूपी और अदर स्टेट के हैं उन लोगों को सौ रुपये लगेंगे। ठीक है, चाहे किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो। वही बात करें उम्र कितनी होनी चाहिए तो एक आठ दो हज़ार तेईस को जनरल ईडब्ल्यूएस का आप देखेंगे तो 18 से 25 के बीच होना चाहिए और बीसी ईबीसी मेल के लिए आप देखेंगे 18 से 27 साल होनी चाहिए। वहीं जनरल ईडब्ल्यूएस बीसी ईबीसी फीमेल के लिए देखेंगे तो 18 से 28 साल तक दिया गया है और एससी एसटी मेल फीमेल जो झारखंड के उनको 18 से 30 साल तक दिया गया है एज। अब आगे बढ़ते हैं तो देखिए पद का नाम आपको पता ही है कांस्टेबल सिपाही। अब यहाँ पे टोटल छियालीस उन्नीस पोस्ट है। मैट्रिक पास इसमें आवेदन कर सकते हैं। दसवीं पास अगर आपने किसी भी बोर्ड से, बिहार, झारखंड या फिर उत्तर प्रदेश या सीबीएसई बोर्ड, कोई भी बोर्ड हो, किसी भी बोर्ड से आपने मैट्रिक पास कर लिया है तो आप आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए जो है ये सिलेक्शन प्रोसेस भी बता दी गई है। पहले आपका फिजिकल एग्जामिनेशन लिया जाएगा, ठीक है, जिसमें दौड़ है, ठीक है, दौड़ है, और उसके बाद सेकंड में आपका मेडिकल टेस्ट है और थर्ड में आपका रिटन एग्जामिनेशन है। तो पहले आपको फिजिकल देना है, सेकंड में मेडिकल और थर्ड में आपका रिटन एग्जामिनेशन देना है। तो देखिए हाइट चेस्ट कितनी होनी चाहिए यहाँ पे ये भी बता दिया गया है। तो जनरल के लिए हाइट जो है 160 सेंटीमीटर है और चेस्ट जो है इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर है, ठीक है। वही एसटी की बात करें तो 155 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, उनासी से चौरासी सेंटीमीटर आपका चेस्ट होना चाहिए। एससी का देखेंगे तो 155 सेंटीमीटर हाइट और उनासी से चौरासी आपका चेस्ट होना चाहिए। बीसी का और बीसी टू का भी आप देखेंगे तो एक ही है, तो बीसी का देख पा रहे होंगे 160 सेंटीमीटर हाइट है और इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए। उसी प्रकार से बीसी का भी सेम टू सेम दिया गया है। वहीं सभी महिला कैंडिडेट का देखिए टोटल जो हाइट है वो दिखाया गया है 148 सेंटीमीटर, ठीक है। अगर अगर आप अगर आप महिला हैं तो आपको 148 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, चाहे किसी भी कैटेगरी कैटेगरी से बिलोंग करते हो। चेस्ट के लिए इसमें मान्यता नहीं है। आगे बढ़ते हैं तो JSSC का जो है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि जो रनिंग होगी वो कितना होगा, तो देख पा रहे होंगे रनिंग जो है फिजिकल टेस्ट जो है वो पुरुषों के लिए 10 किलोमीटर की दौड़ होगी, एक घंटे का टाइम आपको मिलेगा। वहीं महिलाओं को 5 किलोमीटर की दौड़ होगी, 40 मिनट का टाइम मिलेगा। वहीं अब देखिए कांस्टेबल जो है परीक्षा का पैटर्न क्या होगा, तो देखिए प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको तीन अंक मिलेंगे और गलत उत्तर के लिए एक अंक काटा जाएगा, नेगेटिव है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे तो पेपर दो पेपर का परीक्षा होगा, दोनों एक ही दिन होगी, ठीक है। तो पेपर वन में आप देख पा रहे होंगे फर्स्ट सिटिंग और सेकंड सेकंड सिटिंग करके लिया जा सकता है। तो पेपर वन में देखेंगे क्षेत्रीय और जनजातीय भाषा है, तो जनजातीय भाषा में क्या क्या है मैं ये भी आपको दिखाना चाहूँगा। देख सकते हैं क्षेत्रीय पेपर वन जो है, पेपर वन में क्षेत्रीय और जनजातीय भाषा में क्या क्या पूछा जाएगा। तो इनमें से कोई भी एक सब्जेक्ट आपको चूज करना है फॉर्म भरते वक्त और इसी में से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर आप हिंदी चुनते हैं तो हिंदी से क्वेश्चन बनाना होगा, अंग्रेजी चुनते हैं तो अंग्रेजी से क्वेश्चन बनाना होगा, संस्कृत चुनते हैं तो संस्कृत क्वेश्चन बनाना होगा। तो आप अपने लोकल के हिसाब से सेलेक्ट करेंगे अपने फॉर्म में, तो आपको इसी भाषा से आपको परीक्षा देनी होगी, ठीक है। तो यही है भाषा ज्ञान और क्षेत्रीय जनजातीय भाषा ज्ञान। तो इसी में से कोई एक सब्जेक्ट से आपका क्वेश्चन सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। देख पा रहे होंगे टोटल सौ क्वेश्चन होंगे, जो कि यहाँ पे आप बिल्कुल सरल तरीके से देख पा रहे होंगे कि जनजातीय भाषा ज्ञान जो है सौ क्वेश्चन होगा, इसमें तीन सौ अंक मिलेंगे, यानी कि एक क्वेश्चन के लिए ती, तीन अंक का निर्धारित है और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक अंक की कटौती की जाएगी। उसी प्रकार से पेपर टू में देखेंगे तो हिंदी भाषा से पचास क्वेश्चन होगा जो कि डेढ़ सौ अंकों की होगी। फिर सामान्य ज्ञान पच्चीस क्वेश्चन का होगा, पचहत्तर अंक मिलेंगे। और न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी कि मैथमेटिक्स से आपका पच्चीस क्वेश्चन होगा, पचहत्तर अंक मिलने वाले हैं, ठीक है। तो ये था पूरी जानकारी। अब आगे देखते हैं सिलेबस वगैरह अगर आप देखना चाहते हैं तो टोटल आपको रोजगार बिहार डॉट कॉम पे उपलब्ध है, यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। देखिए सिलेबस जो है यहाँ से फुल सिलेबस यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक भी ऑनलाइन का यहाँ पे दिया, उपलब्ध करवा दिया जाएगा, नोटिफिकेशन भी यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल इसमें और कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां हैं नोटिफिकेशन में जो मैं आपको दिखा देता हूं। और जो पेपर वन का आप परीक्षा देंगे उसमें 30% अंक लाना अनिवार्य है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे बताया गया 30% न्यूनतम अंक प्राप्त करना अनिवार्य है, नहीं तो आप फेल हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे सारा कुछ दिया गया है, आप देख पा रहे होंगे प्रत्येक सही उत्तर के लिए 3 अंक दिया जाएगा। तो ये जो आपका पेपर वन क्वालिफाई करना ही निश्चित है। पूरा तरीके से देखें तो यहाँ पे देखिए पूरी विवरण के साथ दी गई है कि परीक्षा के दोनों पत्रों में प्राप्त अंकों के योग के आधार पर न्यून निम्न न्यूनतम आहर्तक आहर्तक से कम अंक पाने वाले अभ्यर्थियों को मेधा सूची में शामिल नहीं किया जाएगा। ठीक है, तो जो यहाँ पे देखिए चालीस परसेंट दिया गया है, जनरल के लिए चालीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है। ठीक है, दोनों पेपर में। और अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं महिला के लिए बत्तीस प्रतिशत और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए चौंतीस प्रतिशत और बीसी के लिए छत्तीस दशमलव पाँच परसेंट और आदिम जनजाति के लिए तीस प्रतिशत और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए ईडब्ल्यूएस के लिए चालीस प्रतिशत तक लाना अनिवार्य है, तभी आपका मेधा सूची में चयन किया जाएगा। और सिलेबस वगैरह जो है आपको रोजगार बिहार डॉट कॉम पे उपलब्ध है, देख सकते हैं सिलेबस यही दिया गया है, पूरा का पूरा सिलेबस दिया हुआ है। रोजगार बिहार डॉट कॉम से आप डाउनलोड कर ले और देख ले कि कहाँ से क्या क्या पूछा जाएगा, सब कुछ दिया हुआ है, देख सकते हैं सब्जेक्ट वाइज टोटल दिया हुआ है। ठीक है, तो इसको डाउनलोड करके आप लोग देख लेंगे। देखिए यहाँ पे सब कुछ दिया गया है, टोटल जितने भी सब्जेक्ट आपको दिया गया था पैटर्न में उसका सभी का सभी यहाँ पे दे दिया गया है, इंग्लिश वगैरह सब कुछ। ठीक है, तो आप ये इसको डाउनलोड कर लेंगे। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे, चैनल को Subscribe कर ले पल पल की अपडेट के लिए। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।